Hello everyone and welcome back in our YouTube channel Exam Informer Nitesh. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा जो एटीसी के पोस्ट पर जो वैकेंसी का शॉर्ट नोटिस जारी किया गया है उसका सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा और जो ये वैकेंसी आप सभी लोगों को कब तक देखने को मिलेगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आप सभी लोग चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बता दूं, आप लोग देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन से ये नोटिस को लिया गया है। Indicative notice direct recruitment for the post of junior executive air traffic control in AAI, ठीक है। और जब हमने इसको डाउनलोड किया है तो आप लोग देख सकते हैं ये रहा आप सभी लोगों का official notification recruitment of junior executive air traffic control, ठीक है। और यहाँ पर देख रहे हैं आप सभी लोग इंडिकेटिव नोटिस। इंडिकेटिव नोटिस का मतलब ये होता है कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं, ऐसा पिछले दो से चार वैकेंसी में ऐसा देखने को मिला है कि जितने भी जितनी भी वैकेंसी आई है उससे पहले जो है कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो एएआई है एक इंडिकेटिव नोटिस जारी करती है और उसके चार से पाँच दिन बाद ही आप सभी लोगों को एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है वैकेंसी का। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूँ, आप सभी लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है। और अगर आप लोग इसमें आगे नोटिस में बढ़ते हैं तो इसमें दिया हुआ है पे स्केल वगैरह आप सभी लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है और इसमें यह भी दिया हुआ है कि ये जो नोटिस है ये इंडक्टिव नोटिस है। इसका मतलब ये होता है कि वो लोग जो है कि इसको जब तक वो लोग फाइनल अपील नहीं करते हैं आप लोग इसके रिगार्डिंग कुछ भी वार्तालाप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और आप लोग देख सकते हैं जो सिग्नेचर वगैरह यहाँ पर दिया हुआ है, डेट दो तीन दो दस दो हज़ार तेईस दिया हुआ है और जितने भी इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोगों के इसका ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगा, ये सभी कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। चलिए आगे हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें मैं आप सभी लोगों को बताता हूँ कि इसका जो है कि अप्लीकेशन फ़ी कितना रहता है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूँ, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को जो है कि वन थाउजेंड रुपीज़ लगता है और woman SC ST PWD candidate को जो है कि एक भी रुपीज़ नहीं लगता है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, ठीक है। अब मैं आप सभी लोगों को बताता हूँ कि इसमें एज का क्राइटेरिया क्या रहता है। देखिए, जब भी वैकेंसी आती है उसके एक महीना पहले या दो महीना पहले की डेट से इसका एज कैलकुलेट किया जाता है। सत्ताईस साल से कम आप सभी लोगों का एज होना चाहिए इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि इसमें रिलैक्सेशन हमें कितना मिलेगा इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूँ, आप सभी लोगों को इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आप सभी लोगों का जो रिलैक्सेशन है एस सी एस टी का फाइव ईयर्स का, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट का टेन ईयर्स का और ओबीसी एनसीएल वाले को जो है कि तीन साल का रिलैक्सेशन मिलता है और एक्स सर्विस मैन वाले को जो है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसके थ्रू उनको रिलैक्सेशन मिलता है, ठीक है। आगे मैं आप सभी लोगों को बता दूं इसका जो है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहता है इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, the candidate must hold BSc degree with physics and mathematics और bachelor degree in engineering with physics और mathematics as one subject in semester curriculum. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं, वो कैंडिडेट जो इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे या तो फिर उनके पास बीएससी डिग्री होना चाहिए और फिजिक्स मैथमेटिक्स में, या फिर उनके पास बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग की कोई भी बैचलर डिग्री होना चाहिए जो कि उन्होंने फिजिक्स और मैथमेटिक्स में की है, सेकेंड है the candidate shall have minimum proficiency in both spoken with English in twelfth level, she has passed English one of the subject in tenth in twelfth, यानी कि वो जो स्टूडेंट जो इस फॉर्म को अप्लाई करेगा वो टेंथ या फिर ट्वेल्थ में इंग्लिश स्टैंडर्ड से पास हो या फिर कोई एक अदर सब्जेक्ट होना चाहिए जिससे वो पास हो, ठीक है। अब मैं आप सभी लोगों को बता दूँ कि इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा AAI ATC का, ठीक है। तो मैं आप सभी लोगों को इसका जो एग्जाम होता है दो पार्ट में होता है। पार्ट ए, पार्ट ए में रहेगा आप सभी लोगों का इंग्लिश, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, और उसमें रहेगा फिर जनरल एप्टीट्यूड, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और फिर जनरल नॉलेज और अवेयरनेस। ये रहेगा आप सभी लोगों का पार्ट ए का। इसमें जो है कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 60 रहेगा। इसमें इंग्लिश के जो है कि टोटल नंबर ऑफ मार्क्स करें तो 20 मार्क्स का आप सभी लोगों का इंग्लिश रहेगा। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग रहेगा आप सभी लोगों का 15 नंबर का। जनरल एप्टीट्यूड और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड रहेगा आप सभी लोगों का 15 नंबर का, और जनरल नॉलेज और अवेयरनेस रहेगा आप सभी लोगों का 10 नंबर का। ये था आप सभी लोगों का पार्ट ए का सिलेबस। इसमें अगर देखें सबसे ज़्यादा वेटेज है इंग्लिश का, ठीक है। पार्ट बी में रहेगा आप सभी लोगों का मैथमेटिक्स और फिजिक्स, जो कि रहेगा आप सभी लोगों का ट्वेल्थ लेवल का, टेंथ टू ट्वेल्थ लेवल का ये आप सभी लोगों का रहेगा। इसमें 60 क्वेश्चन रहेंगे 60 नंबर के, ठीक है। टोटल आप सभी लोगों को 120 मिनट मिलेगा और 120 मार्क्स का आप सभी लोगों का पेपर रहेगा और 120 क्वेश्चन दिए जाएंगे आप सभी लोगों को एग्जाम में, ठीक है। Total number of question asked 120, the exam conduct in both maximum marks 120, the duration of exam 120, और इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं रहता। ये आप सभी लोगों के लिए एक अच्छी खबर है, और जो पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ख़राब खबर, क्योंकि अब देखिए क्या होता है ना कि जो भी स्टूडेंट्स जो मिनिमम है वो लोग क्या करते हैं कि तुक्का भी मार देते हैं, बट अगर वो सही हो जाता है तो फिर उनको मार्क्स मिल जाता है। बट जो पढ़ने वाले स्टूडेंट्स रहते हैं वो लोग फिफ्टी फिफ्टी करके तुक्का मारते हैं या फिर नहीं लेते हैं, नेगेटिव का चांस नहीं लेते। तो यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी आप सभी लोगों के लिए यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं रखा गया है। मैंने आप सभी लोगों को AAI ATC का जो है कि एग्जाम पैटर्न बता दिया है कंप्लीटली। अब मैं आप सभी लोगों को बताता हूँ कि इसका सिलेबस क्या रहेगा। अगर हम लोग बात करें फिजिक्स के सिलेबस की, तो इसमें आप सभी लोगों को unit and measurement, thermodynamics, nuclear physics, electromagnetic theory, semiconductor devices, heat, motion in one and two dimension, solid state physics, classification, class, classical mechanics और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। जब आप लोग ये टॉपिक को देखेंगे तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, ये आप सभी लोगों का इलेवन ट्वेल्थ का टॉपिक है, ठीक है। इसको आप जो है कि बेसिक किसी भी एनसीईआरटी बुक से कवर सा कर सकते हैं, या फिर इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को आप देखकर इसके टाइप को समझ सकते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या लेवल रहता है, ठीक है। ये सारे जितने भी टॉपिक्स हैं जो इसका सिलेबस है फिजिक्स का, ये ट्वेल्थ लेवल का सिलेबस देखने से लग रहा है और चैप्टर के नाम भी कुछ मिलते जुलते हैं, तो आप लोग जो है कि वहाँ से इसका प्रिपरेशन कर सकते हैं। आगे हम लोग बात करें रीजनिंग की सिलेबस की, तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं रीजनिंग का जो सिलेबस, सिलेबस है वो आप सभी लोगों को उसमें रहेगा puzzle, order and ranking, coding and decoding, blood relationship, logical reasoning, inequalities, input output, alphabetical symbol series, data sufficiency, syllogism और सेटिंग अरेंजमेंट और डायरेक्शन सेंस। अब देखिए जो रीजनिंग का जो सिलेबस बताया मैंने आप सभी लोगों को, ये अधिकतर एग्जाम के ज़रा कॉमन है, बट आप सभी लोगों को इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ओपन करके जो है कि इसका लेवल देख लेना है कि किस लेवल का क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद जो है कि आप लोग इसको प्रिपरेशन कर सकते हैं या फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा सकते हैं। मैंने सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ग्रुप में प्रोवाइड किए हैं। अगर आप सभी लोग अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप सभी लोग वहाँ पर ऐड हो सकते हैं। वहाँ पर आप जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो लोग इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, वहाँ पर उन्हें प्रॉपर गाइडेंस मिलता है। तो आप लोग अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया, आप लोग वहाँ से जाके इसको ज्वाइन कर सकते हैं। आगे मैं आप सभी लोगों को बता दूं जो नेक्स्ट है आप सभी लोगों का वो रहेगा आप सभी लोग एप्टीट्यूड। तो एप्टीट्यूड का अगर हम लोग सिलेबस देखें तो इसमें रहेगा आप सभी लोगों का time and speed, time and work, simple and compound interest, bar graph, algebra, number system, pie chart, static charts, data interpretation, percentage, fundamental arithmetic operation और इन्वेस्टमेंट। ये था आप सभी लोगों का एप्टीट्यूड का सिलेबस। इसका भी आप सभी लोग जो है कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देख करके इसका लेवल पता कर सकते हैं कि किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। उसके बाद आप लोग अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिएगा। और मैं तो कहता हूं कि आप सभी लोग अभी से अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि इंडक्टिव नोटिस जारी कर दिया गया है और बहुत जल्द आप सभी लोगों को ऑफिशियल नोटिस भी देखने को मिलेगा। आगे मैं आप सभी लोग बताऊँ जनरल अवेयरनेस का सिलेबस क्या रहता है। इसमें रहेगा आप सभी लोगों का banking and insurance, current affairs, sports, finance awareness, geography, rivers and lakes, और फिर government scheme and policies, culture, tourism, statistics awareness और इंडियन इकोनॉमी। ये था आप सभी लोगों का जनरल अवेयरनेस का सिलेबस। उसके बाद जो है करंट के क्वेश्चन रहते हैं, तो आप लोग जो है कि आ, इस महीने से दो तीन महीने पहले करंट पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, जिससे जो है कि आप सभी लोगों को याद रहे, ठीक है। आगे हम लोग बात कर लेते हैं current affair and general knowledge. तो ये मैंने आप सभी लोगों को करवा दिया है, अभी जस्ट बताया है मैंने आप सभी लोगों को। नहीं, ये अलग है, तो इसमें पढ़ना रहेगा आप सभी लोगों को इंडियन पॉलिटिक्स, फिर उसके बाद name of famous places, name of famous person, Indian constitution, Indian history, economic issue, news, festival, important dates और पॉलिसी इन इंडिया। ये आप सभी लोगों का जनरल सॉरी स्टेटिक जीके में आ जाता है। इससे जो है कि क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, आप लोग जो है कि इसको भी कवर कर लीजिएगा, ठीक है। आगे रहेगा आप सभी लोगों का मैथमेटिक्स का सिलेबस। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूँ इसमें रहेगा आप सभी लोग कॉम्प्लेक्स नंबर, न्यूमेरिकल मेथड और average, proportion, interest, in integration and differentiation, matrix, partnership, permutation, combination, ratio, sequence and series और ट्रिग्नोमेट्री। देखिए इसमें बहुत सारे चैप्टर ऐसे हैं जो कि इलेवंथ और ट्वेल्थ के हैं और कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो कि टेंथ के हैं। तो आप लोग जो है कि बेसिकली इसके आर एस अग्रवाल या फिर कोई भी N C E R T book open करके इसको बना सकते हैं इस चैप्टर को, या फिर इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लीजिए किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, किस, आ, किस टॉपिक का वेटेज ज़्यादा है एक एग्जाम में, एक सेट में, कोई पेपर में किस टॉपिक का ज़्यादा वेटेज है, उस पर आप लोग ज़्यादा फोकस करें। अगर ऐसे पूरा सिलेबस करने बैठेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। अगर हम लोग बात करें प्रीवियस कट ऑफ कितना क्या गया था, तो आप लोग देख सकते हैं यूआर का 95 गया था, ई डब्ल्यू एस का 91 गया था और O B C N C L का 91.489 गया हुआ था, एस सी का जो है कि 86 गया था और एस टी का 82 कट ऑफ गया हुआ था। ये मैंने इसके लिए बताया कि आप सभी लोगों को एक अंदाज बैठ जाए, ठीक है।
आज के इस वीडियो में मैंने आप सभी लोगों को एग्ज़ाम पैटर्न, सिलेबस और एग्ज़ाम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एग्ज़ाम डेट मैंने आप सभी लोगों को सब कुछ बता दिया है और सिलेबस भी मैंने आप सभी लोगों को पूरा कवर करवा दिया। और मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जब भी airport authority of India indicative notice जारी करती है उसके चार से पाँच दिन बाद ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाता है वैकेंसी का। तो आप लोग जो है कि अभी से इसका प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। और कोई भी आप सभी लोगों को जानकारी चाहिए या फिर कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए सिलेबस या उसके बाद फिर क्वेश्चन प्रीवियस ईयर, तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होकर वहाँ से मांग सकते हैं या फिर आप लोग कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं आप सभी लोगों को लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। अगर आप सभी लोगों को इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे जो है कि हर एक अपडेट आप सभी लोगों को मिलती रहे। अगर आप सभी लोग इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं, आज से कर रहे हैं या फिर कल से कीजिएगा, या फिर आप सभी लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वगैरह कुछ भी चाहिए रहेगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं आप सभी लोगों के लिए अपलोड करवा दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद।